Hello everyone, welcome to my channel MCBMcb। आज हम लाइट वेट के साड़ी पे easy and beautiful sareekuchu design बनाएंगे Normal Sewing Needle से। फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने ये 10 ग्राम्स Antique beads लिए हैं और 20 ग्राम्स Medium size के golden beads लिए हैं। Normal Sewing Needle में 10 strands of silk thread ले लिया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन बनाना बहुत ही इजी है, बिगिनर्स भी इस डिज़ाइन को आसानी से बना सकते हैं। I hope आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, सबसे पहले हमें साड़ी को पिको करके यहाँ से वर्क स्टार्ट करना है। ये मैंने 10 strands of silk thread लिया है और नॉट डाल लिया है। साड़ी का ये जो एज है, यहाँ से हम बैक साइड से इस नीडल को पास कर लेंगे। इन सभी silk thread को नीट करके फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए ये जो थ्रेड हमने पास किया हुआ है, इसके बिल्कुल नज़दीक से ही एक और बार इस नीडल को पास करके एक नॉट बनाएंगे और स्लोली धागा छोड़ देंगे। देख सकते हैं इस तरीके से एक नॉट बन जाएगा। नेक्स्ट हमें फिर से फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए ये जो हमने नॉट बनाया है इसके बिल्कुल नज़दीक से ही इस नीडल को पास कर लेना है, एक और नॉट बनाना है। दो नॉट्स हमने बना लिए हैं। नेक्स्ट हमें नीडल में एक Antique बीड लेना है। इस Antique बीड का ये जो साइज़ है उतने ही डिस्टेंस पे हमें पल्लू पे यहाँ पे इस नीडल को पास करके एक नॉट बनाना है। ये देख सकते हैं थोड़े से डिस्टेंस पे हमने नीडल को पास करके एक नॉट बना लिया है। इस तरीके से ये बीड लॉक हो जाएगा। अच्छे से टाइटली हमें इस बीड को स्टिच करना है। उसके बाद फिर से फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए ये जो हमने नॉट बनाया हुआ है इसको बिल्कुल नज़दीक ही एक और बार नीडल को पास करके एक नॉट बनाएंगे। इस तरीके से हमें दो नॉट्स बनाने हैं। और अब नेक्स्ट हमें नीडल में फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए नीडल में एक Medium size का golden बीड लेना है। और अब नेक्स्ट हमें इस बीड को पल्लू के नज़दीक ही जो ये बीड का साइज़ है उतना ही डिस्टेंस पे हमें नीडल को पास करके यहाँ से एक नॉट बनाना है। इस तरीके से एक नॉट बनाने के बाद इन silk thread को नीट नीट कर लेना है और इन्हें अच्छे से टाइट स्टिच कर देना है। ये बीड लॉक हो जाएगा। फिर से हमें थोड़े से डिस्टेंस पे ये जो नॉट हमने बनाया हुआ है इसके नज़दीक से ही नीडल को पास करके इन सभी silk thread को नीट करते हुए एक और नॉट बनाएंगे। हमने यहाँ पे दो नॉट्स बना लिए हैं। नेक्स्ट हमें फिर से फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए नीडल में एक Medium size का golden बीड लेना है।
उसके बाद फिर से फिंगर में धागा फोल्ड करके बीड का ये जो साइज़ है इतने ही डिस्टेंस पे हमें नीडल को पास करके एक और नॉट बनाना है। इस तरीके से इन सभी silk thread को नीट करते हुए स्लोली धागा छोड़ देंगे, ये नॉट हो जाएगा और ये बीड इस तरीके से टाइटली स्टिच हो जाएगा। फिंगर में धागा फोल्ड करके ये जो नॉट हमने बनाया हुआ है इसके नज़दीक ही एक और नॉट बनाना है। इसी तरीके से हमें एवरी बीड लॉक के बाद एक और नॉट बनाते हुए वर्क को कंटिन्यू करना है। दो बीड्स हमने स्टिच कर लिए हैं, Medium size के दो बीड स्टिच कर लिए हैं। एक और बीड लेना है। उसके बाद इस बीड का ये जो साइज़ है उतने ही डिस्टेंस पे पल्लू पे यहाँ से नीडल को पास करके स्लोली धागा छोड़ देंगे और इन सभी silk thread को नीट कर देना है और टाइट स्टिच करना है। फ्रेंड्स, इन सभी beads को हमें अच्छे से टाइट स्टिच करना है, बिल्कुल भी लूज़ नहीं छोड़ना है। और अब इसी तरीके से हमें एक और नॉट बनाना है। ये देख सकते हैं हमने दो नॉट्स बना लिए हैं। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे एक Antique बीड, तीन Medium size के golden बीड स्टिच कर लिए हैं। नेक्स्ट हमें फिर से एक Antique बीड लेना है। Antique बीड का ये जो साइज़ है उतने ही डिस्टेंस पे पल्लू पे यहाँ से नीडल को पास कर लेना है और एक नॉट बनाना है। स्लोली धागा छोड़ देंगे, ये एक और टाइट not बन जाएगा। ये देख सकते हैं हमने पांच बीड स्टिच कर लिए हैं। फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए एक और बार यहाँ से नीडल को पास करके एक और नॉट बनाएंगे। इन silk thread को नीट करते हुए टाइटली हमें नॉट बनाना है। और अब फिर से हमें फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए Medium size का golden बीड लेना है। उसके बाद इस बीड को फिंगर में धागा फोल्ड करके यहाँ से नीडल को पास करके एक और नॉट बनाएंगे। इस तरीके से टाइट स्टिच करना है और ये बीड लॉक हो जाएगा। फ्रेंड्स, इसी तरीके से मैंने Normal Sewing Needle को यूज़ करते हुए और भी sareekuchu डिज़ाइंस बनाए हुए हैं। उसका लिंक मैंने ऊपर आई बटन में दे दिया है, ऑल्सो वीडियो के एंड में भी दे दिया है। वो सभी videos आपको इजीली मिल जाएंगे। ऑल्सो मैंने latest sareekuchu tassels design, crochet के sareekuchu tassels designs, beaded back neck on stitched blouse, उन सभी की videos के भी अलग अलग प्लेलिस्ट बनाए हुए हैं। उनका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में विजिट कीजिए, वो सभी videos आपको इजीली मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, आप भी अपने बनाए हुए डिज़ाइंस मुझसे शेयर कर सकते हैं। मैंने अपना Facebook link also WhatsApp number भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। नेक्स्ट हमें एक Medium size का golden बीड लेना है। इस बीड को इंसर्ट करने के बाद इसका जो लेंथ है इतने ही डिस्टेंस पे हमें नीडल को पास करके एक नॉट बनाना है। इस तरीके से टाइट not बनाने के बाद फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए इस नॉट के बिल्कुल नज़दीक ही एक और नॉट बनाएंगे।
इन सभी silk thread को नीट करते हुए एक नॉट बना लिया है। नेक्स्ट हमें फिर से फिंगर में धागा फोल्ड करके एक Antique बीड लेना है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पे कोई भी बिग साइज़ का Antique बीड या फिर बिग साइज़ का फ्लावर बीड भी यूज़ करके इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। और अब इस बीड को इस तरीके से अच्छे से टाइटली हमें एक नॉट बनाते हुए स्टिच कर लेना है। फिंगर में धागा फोल्ड करके इस बीड के नज़दीक ही एक और टाइट नॉट बनाएंगे। दो नॉट्स हमने बना लिए हैं फ्रेंड्स। और अब इसी तरीके से हमें बीड वर्किंग पूरे पल्लू पे कंटिन्यू करना है। फ्रेंड्स, आप ये देख सकते हैं इस पूरे पल्लू पे हमने beads वर्किंग कंप्लीट कर लिया है। इन सभी beads को हमने नीटली टाइट स्टिच कर लिया है। और अब लास्ट में हमें दो beads स्टिच कर लिए हैं। इन silk thread को नीट करते हुए फिंगर में धागा फोल्ड करना है। और अब नीडल में हमें एक Medium size का golden बीड लेना है। इस बीड को इंसर्ट करने के बाद थोड़े से डिस्टेंस पे पल्लू पे देख देख सकते हैं यहाँ पे थोड़े से डिस्टेंस पे नीडल को पास करके एक नॉट बनाना है। और अब इस बीड को स्लोली लॉक कर देना है। ये टाइट नॉट बन जाएगा। फिंगर में धागा फोल्ड करते हुए इस नॉट के बिल्कुल नज़दीक ही एक और नॉट बनाना है। इस तरीके से टाइट नॉट बनाना है। नेक्स्ट हमें लास्ट में एक Antique बीड लेना है। फ्रेंड्स, स्टार्टिंग में जो बीड आपने यूज़ किया हुआ है वही बीड एंड में भी आना है इस तरीके से। और ये जो बीड का साइज़ है लास्ट में इस एज में से नीडल को पास करके यहाँ पे एक और नॉट बना के इस बीड को लॉक कर देना है। फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे इन सभी beads को अच्छे से टाइटली स्टिच करना है। उसके बाद यहाँ से ये देख सकते हैं, यहाँ से नीडल को पास करके नीडल में धागा फोल्ड करते हुए एक और नॉट बनाएंगे। दो नॉट्स बनाने के बाद पल्लू को टर्न करके पल्लू के बैक साइड भी हमें एक और नॉट बनाना है। ये जो हमने बीड स्टिच किया हुआ है यहाँ पे ये जो थ्रेड्स है इन थ्रेड्स में से इस नीडल को पास कर लेना है। अच्छे से टाइटली नीडल को पास करके फिर से हमें इन थ्रेड्स में से दोबारा से नीडल को पास करके एक टाइट स्टिच बनाना है। इन सभी silk thread को नीट करते हुए एक और हमें नॉट बना लिया है, ये देख सकते हैं इस तरीके से। और अब नेक्स्ट हमें ये जो दो beads हैं बैक साइड के लास्ट के जो दो beads हैं इनके बैक जो थ्रेड्स हैं इन थ्रेड्स में से हमें नीडल को पास कर लेना है। लास्ट की जो दो beads है सिर्फ इन दो beads में से नीडल को पास कर लेंगे।
और अब नेक्स्ट हमें एक्सेस थ्रेड को कट कर लेना है। उसके बाद ये जो थोड़े से थ्रेड्स पल्लू के बैक साइड जो है, इसके ऊपर फैब्रिक ग्लू लगा के इन सभी silk thread को हमें बैक साइड ही अच्छे से स्टिक कर लेना है। और अब फ्रेंड्स ये देख सकते हैं बीड वर्किंग कंप्लीट हो गया है। और अब नेक्स्ट हमें पल्लू को सीधे साइड से वर्क कंटिन्यू करना है। Normal Sewing Needle में five strands of silk thread ले लिया है और ये जो Antique बीड है, इस Antique बीड में से इस नीडल को स्लोली पास कर लेना है। ये देख सकते हैं इस तरीके से इस नीडल को स्लोली पास कर लेने के बाद थोड़े से लॉन्ग थ्रेड्स रखते हुए लगभग टू टू थ्री इंचेस थोड़े से लॉन्ग थ्रेड्स रखते हुए एक्सेस थ्रेड को हम कट कर लेंगे। और अब नेक्स्ट हमें इन दोनों थ्रेड्स को मिला के हुए हल्का सा ट्विस्ट करके ये जो Antique बीड है, इस Antique बीड के बिल्कुल नज़दीक ही इसे टच करते हुए एक नॉट बनाना है। ये Antique बीड और इन थ्रेड्स के बीच में बिल्कुल भी गैप नहीं छोड़ना है। इसी तरीके से हमें दो Antique beads में थ्रेड्स ऐड करने हैं। उसके बाद तीन Antique beads को स्किप करके फिर से हमें दो Antique beads में इन थ्रेड्स को ऐड करना है। 85 strands of silk thread लिया है। ये जो हमने थ्रेड्स ऐड किए हुए हैं, इस नॉट में से दोबारा से इन सभी silk thread को पास कर लेना है। और अब नेक्स्ट हमें इन सभी silk thread को नीट करते हुए zari thread लेना है। इस, इन silk thread के बैक साइड से इन zari thread को पास कर लेंगे। zari thread का ये जो नॉट है, इस नॉट में से भी नीडल को पास करके एक और नॉट बनाना है। एक टर्न लेके इन सभी silk thread और zari thread को नीट करते हुए एक और टर्न लेना है। टाइटली एक और टर्न लेके इन zari thread को नीट करने के बाद फिर से हमें एक और टर्न लेना है। इस तरीके से हमने तीन टर्न्स ले लिए हैं। और अब नेक्स्ट इसे साइड में नॉट लगाएंगे। लास्ट में हमें ये जो zari thread है, सिर्फ इन zari thread में से इस नीडल को पास कर लेना है। और अब एक्सेस zari thread को हम कट कर लेंगे। और अब नेक्स्ट हमें इन सभी silk thread को भी नीट करते हुए ट्रिम कर लेना है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे नॉर्मल Kuchu बनाया हुआ है। फ्रेंड्स ये एक Kuchu बन गया है। इसी तरीके से हमें दो में Kuchu बनाना है, तीन स्किप करना है। उसके बाद फिर से हमें दो Kuchu बनाते हुए इस वर्क को कंप्लीट कर लेना है। आप चाहो तो यहाँ पे एवरी Antique बीड के नीचे भी Kuchu बना के इस वर्क को कंप्लीट कर सकते हैं। फ्रेंड्स अभी ये वर्क कंप्लीट हो गया है। ये देख सकते हैं हमने पूरे पल्लू पे इस वर्क को कंप्लीट कर लिया है। आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पास में लगे बेल आइकन को भी प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट videos में, तब तक के लिए thanks for watching, see you soon, bye.